है व्याट्र फैंड दो हमने अपना बना लिया था हम को क्या करने एक फॉर्म बनाना है और उस घसाप से मंको अपनी autres का रेगेशंगर 에क्क करना और यूजर ने अफने फॉर्म बना यहाई सब्सक्राइब करने घ attendees करा। मैं क्लास यूजर और यहाइब तो में हूं जैंगो और यह वाला काम मेरे अंदर बिल्ट इन है मैं कहते हूं अच्छा कैसे तो जैंगो कहता है कि यार की आपको ढ़ता है तो इसमें को एक फॉर्म बनाना या तो इसमें मैं दूंगा तुमको खुछ से बनाने की जुरूत नहीं कोई फॉर्म तो उसके लिए हमको इंपोर्ट करना पड़ता है कि यह मेरा ऑफ सोग है अब क्या करना पड़ेगा फोर्म जो newer वोर्म बने चुपा थिक है बुर्ट आप बोलेंग़ यार झाक थीं प्रушки यह में को सब्सक्रोच मेश्भास करने के लस्टम ivுnh compilation में अगर कुछ डेटा पास करना होता है तो मैं आपर करते हैं तो वे मुलता हूं कि if ौ 3 इक हुआ ओर यहां पर देटा communities pic डिठा कुछ इस तरह से घि participating कि यह मेरा क्या हुआ यह मेरे मेरें साइन अप में मेरा ह चुक्ड जो मैने फॉर्म बनाए यूजर क्रेशन फॉर्म मेथट की मज़से एक बना के तो वह मैं पास कर रहा हूं अपने साइन अप.html में अब मैं जाओंगा साइन अप.html में यहां पर फॉर्म बनागा पड़ेगा तो मैं बनाओंगा फॉर्म और इस फॉर्म के अंदर मैं जैंगो ने है वह भड़ दूगा है ठीक है और मँसको रिलोड करूँगा और जम मैं यहां पर इसको रेलोड करूँगा खटा एकशीचन ही ए किर चैंगो ने जैंगो ने आपको इस तरुęd्स और पोरा फॉर्न यही क्रेस्षरू आर् क्याlarını करके दिए हमानों को अब जहां से देखें तो इसमें सम्मिट का बटन नहीं है तो वो सम्मिट का बटन मैं खुद बना लेता हूं इतना त्यार करी सकते हैं इतना चलो करी सकते हैं अब अब करें कुछ ना कुछ भर देते हैं तो वह देखो यह देखो क्या हो रहा उपर पर क्या लिखा रहा है यह उपर कुछ यह उसको पासफ़र्ड वन पासफ़र्ड टू नाम से कुछ दिख रहा है उसको और नाम दिख रहा है यह ना बहुत खतानाक चीज़ है तो क्यूंकि हमारा क्रेदेंशल डेटा यह बहुत ही इंपॉर्टन डेटा यह दिखना ने चाहिए किसी को सवाल की बात है तो म क्या कर मेरा 123 यह मेरा 123 सब्मिट में क्लिक करूंगा तो यह दो को CSRF वेरिफिकेशन की बात आगे है ठीक है CSRF न आपको बताया था क्रॉस साइड रिक्वेस्ट फोजरी ठीक है तो वह कहता है कि आगर आप पोस्ट रिक्वेस्ट का यूज करते तो आपको CSRF का यूज करना देखना पड़ेगा तभी आपका फॉर्म एक दम दमा के दा चलेगा और आपका डेटा आपके बैकेंड में आएगा ओके फॉर्म एक्शन इकल टू ब्लैंक कि इसका मतलब क्या है कि करेंट पेज पर आ जाना जा आप खड़े हो वहीं पर आजाना तो मैंने इसको इस तरह करते हैं अब जो डेटा हा रहा है इस डेटा को लेंगे कहां पर क्योंकि हर चीज को हम किसे टार्गेट करते हैं नेम की मज़सर टार्गेट करते हैं ठीक है और तो हमको क्या करना पड़ेगा बेसे कि आप सोच रहोंगे कि सब करना नेम देखना पड़ेगा इंस्पेक्ट तुमको लिखनी पड़ेगी बस उससे तुम्हारा काम हो जाएगा तो मैं कहता हूं कैसे वो कहता है कि अगर आप आपका फॉर्म जब सम्मिट हो रहा है तो आप सेमी यॉर्ल पर आ रहे हैं मैं कहता हूं हां तो आप ऐसे लिख दें इफ रिक्वेस्ट डॉट इकौल टुको टू पोस्ट अगर आपके जो रिक्वेस्ट का मैथड है अगर वह पोस्ट है मल लीजी आगर आप पॉस्ट रिक्वेस्ट करने की कोशिश कर रहे है तब आप form का डेटा पता कैसे लेंगी यूजर क्रिशन फॉर्म और आप लिख लिए रिक्वेस्ट डॉट तो आपको यह कि वार में सारा का सारा डीटा में जायगा तो आप बोलेंगे कैसे Done To यह जसक हमको करने की जली है कि दोनों पासवट मैच हुए की नहीं है मतला है पहला क्राम valid हुआ तो इसको शेव कर देना मतलब ये यूजर जो बन रहा है ये जो यूजर बन रहा है अगर इसका डेटा है तो इस यूजर को सेव करते हुआ ठीक है देख रहुत कितना आसान है तो मैं को जैंगो कोई Post Request मार रहा है तब आप उसका form का डेटा लो उसको सेव कर दो और सेवक करने के ओए आप उसको ना आर्टिकल की list दिखा दो मतलब कि आप curl कर दो redirectD queremos import मतलब मतलब उसको रिडारेक्ट कर दिया जाए एक ऐसे पेज पर जिसका नेम होगा कुछ अब redirect करने के लिए आपको यहां पर URL देना पड़ता है काउन से link पर आपको redirect करना है कौन से link पर आपको भीजना है जब form आपका सेव हो जाएगा देख को render render और redirect में difference ही है कि redirect mostly दो कभी हो जाता है जब आपके form सेव हो जाते हैं जब authentication हो जाता जब login कर लेते हैं तब आपको redirect करवाया जाता है ठीक है रेंडर मतलब simple HTML render कर देना क्योंकि जब आप रेंडर करोगे ना तब बैक का बटन दबाओगे बैक का बटन दबाते ही आप कहां पर आओगे आप दुबार से लोगइन करने के लिए आपको दे दिया जाएगा ठीक है basically redirect बस इसलिए यूज होता है जब आप क्या करते हैं जब आप कोई login करते हैं यूजर बनाते हैं तब आपका redirect करने यह यूरल देना पड़ेगा तो मैं चाहता हूं कि जो मेरा यूरल सही से पता ही चाहता बट तुम्हारा नाम आज से रख देता हूं article लिस्ट और मैं पूरे प्रोजेक्ट में इसे नाम से चिलाएँगा जैसी मैं इसी नाम से चिलाएँगा तर्थ तुमनें नेम दे दीना बस मेरा नाम ले लिए लिना बस हम आजिर हो देंगे तो इसके विईू में जाएंगे अब लोग रडियर का लिसकर करकें चैनल के लियुस्ट में चैनल कुb क्लास भी नहीं नाम ने इसका कोई मॉडल ना है तो जैंगो ने सब कुछ पहले से बना के आपके लिए रखा हुआ है तो आपको कुछ करने की जरूरती नहीं है आपको कुछ करते हैं कि इस ठीच को मैं कर पाओ तो इसमेये में पेडे और आप इससे इशान को बहुती आरान сотी है ठीक है घर मजागते रहो हैं इसान ना फेज हो की नहीं चलाता ठीक है तो इसान एड़ एड़ डरेट 1234 मैं डाल दिया पासफ़ड मैं समेट पर क्लिक करता हूं और समेट पर क्लिक करने के बाद ये देखो क्या हुआ देख रहो आपक्या हुआ सब्सक्राइब थोड़ा सा जो की क्या है super user है यह देखो super user status tick जायन के पास सब कुछ अधिकार है दोस्त जो है िशान उसके पास अगर हम देखें तो इशान is not a super user इशान is just a active user सब कुछ कितने अच्छे तरीके से बना रखा है लास्ट लॉगेन डेट जॉइन सब कुछ इसमें धमा के दार से इसमें दे रखा है क्यूंकि मैं हूं सूपर यूजर तो मैं इशान को डिलीट भी कर सकता हूं अपनी वेफसाइट से तो यह होता है मेरा एड्मिन पैनल अब तो इसका पासवर्ड जो हुँने रखा था इशान एडडरेट 1234 उसका पासवर्ड देखो न एक तरह से क्या हो चुआ है तो मैं एक मैं इड्मिन पैनल पर हूं बट स्टिल मिरे को अधिगार नियुकि किसी के पासवर्ड देखना अच्छी बाद नहीं होती तो यह हमारी बात ओती है दोखो हमारी युजर बहुत ही अराम से चुका है बन ठीक है तो ये काफी अच्छी चीज़ है मैं चलता हूं बैक मैं बैक चलता हूं मैं आपको ना कुछ और चीज़े दिखाता हूं मैं युदर इशहाई का युजर फिर से बनने के कोशिश करता हूं और इसका सबन सरा कुछ बढ़ियो और 123456 मैं समयट पर क्लिक करता हूं तो यह क्या रहा है कि हुआ निवा जैद्व हिए निव उसका कुछ भी निवा को अउर को दिख्कर बड़ो गए इसमें तो मैं काम करते हो मैं यह जयandt भाई रखते हैं एक नए युजर आ यह जयक का पासवर्ड है जयdhaं123456 ठीक है और इसका इसका छीएन पासवर्ड मेर करतτοक्ता हूं है ठीक है सबक्रेट करता हूँ तो यह देखो फॉर्म समेट इंच हो इना तो क्या निहीं हो रहा है मतलब क्या दिक्कत आ गया वो शूभी तो है कि आपका user name already taken है या कुछ क्या है तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा basically मिरको उसके लिए simply मिरको जैसी आपका अगर invalid हुआ form तो आप एक form बनाए उसी वक्त और return कर दें render ठीक है return कर दीजिए render request और आप signup.html signup.html और आप डेटा पास कर सकते हैं कैसे form के अधार से form और यहां पर form ठीक है अब मैं इसको करता हूँ लोड किaurais है मैंने अब मैं या पर चलता हूं इशान लिखता हूं यहाँ तो यह जो होता है मैं इसका आपको बताउंगा यह क्यूण नहीं आ रहा है मैं और देखloe मैं चाहरा हूं कि कि आपको शो हो जाए की अजई है अभी अभी Hai diplomat to मैं आपको अगर और और यूजर बना कि दिखाऊ मैं तो मालों बिल्गेट्स नाम के यूजर आमारे पसा रहे हैं बिल्गेट्स और बिल्गेट्स का पासवर्ड है 123456789 यह माइक्रोट में अपना यही पासवर्ड रखते हैं ठीक है 123456789 और समेट पे क्लिक करेंगे थोड़ा सा घूमा और कुछ नहीं हुआ ठीक है कुछ की नहीं है को यह पासवर्ड जो था ना वह बहुत ही ज्यादा हलका था तो बिल् सब्सक्राइब क्लिक करते हैं तो गड़बड मैं आपको देख के बताता हूं उसक्राइब करने की हाए अपको वेलीड तब अपने व्यंगें अगर नहीं होगा, तो हम खुधी कर लेंगें, ठीक है? और अगर आपकी जो request की method है, अगर वो post हुई, मान लो, तब तो आप यह सब काम कराएंगे, इसके अलावा else, इसके अलावा else आप form बना लेना, क्योंकि form आपको चाहिए होगा, और आप data बना लेना, data is equal to form, और इसमें आपको form होगा, ठीक है, आप बस इतना से काम करेंगे, बाकी काम हम खुद देख लेंगे, अगर invalid होगा, तो कुछ होगा, ठीक है, तो मैंने इसके documentation से देख लिए सब कुछ, तो मैं इसको run करता हूँ, अब मैं यहाँ पर इशान लिखता हूँ, मैं 123456, 123456, ठीक है, मैं submit पर click करता हूँ, submit पर click कर मैंने, तो एक minute हैरे, कुछ बढ़ कोई, शायद data, data बनाने के जरूत नहीं है, मेरे ख्याल, data हम नहीं बनाते है, data को आप छोड़ते है, तो data रहने दो, form, ओके, और इसके बाद मैं directly dictionary कुछ इस तरह से pass करते हूँ, form, form, ओके, इसको मैं reload करता हूँ, और यहाँ पर आगे, मैं submit पर click करूँगा, खाली तुम्हारे, username में बनातों मैं, इशान, और मैंनों कुछ भी passport दी दिया पर, मैं enter पर click करता हूँ, तो यह दो क्या बता रहा है, a username with that username already exist, एक username इशान से न, पहले से exist करता है भाई, तो आप न, कुछ अपनी तरी, तरी, अपने तरफ से कुछ न, अलग सा नाम सोच लीजि करते हैं, development के time, और mistakes तो सभी करते हैं, मैं भी करता हूँ, mistakes आप भी करते होंगे, but mistakes से हमको चीजों को सीखना होता है, मैं भी सीखी रहा हूँ, मैं भी कोई jango का बहुत बड़ा बाच्शा नहीं हूँ, ठीक है, तो jango की सबसे बड़ी है resource है, jango का official documentation, मैंने भी सारा चीज कीज को लेनी की जूरत है, वो बस इतना बोलता है कि आपको database बनाना है, वो से इतना सो बोलता है कि आप में को इंपोर्ट कर लो user creation form को, और आप में को बोलना कि अगर आपकी post request है, तो आप data लेके valid है, तो save कर लो, redirect कर दो, और अगर आपकी post method नहीं है, आपका get request है, तब form बनाओ, और उस form को आप बेज़ दो, इतनी सी बात है, बस, आपको form के बार में इतनी बताना है, तो मिलते हैं लोग नेक्स वीडियो में, इस वीडियो के लिए नहीं, तब तक के लिए, बाई